गाइस यहाँ पे मैं नाश्ता कर रही हूँ। सुबह के तकरीबन साढ़े दस बजे का टाइम है और आप लोग सोच रहे होंगे कि इतनी देर से नाश्ता क्यों? क्योंकि मैंने आपको बताया हुआ है कि गैस नहीं होती। तो जिस टाइम गैस आती है उसी टाइम फिर मैं नाश्ता बनाती हूँ अपने लिए। गाइस मैं कर रही हूँ किचन की क्लीनिंग। आज भी बस नॉर्मल जो रूटीन है मेरी वही आप लोगों के साथ थोड़ी बहुत शेयर करूँगी। और कुछ दिनों से मैं वीडियो नहीं बना पा रही थी क्योंकि गली में काम लगा हुआ था और बहुत शोर आता था। सारी वीडियो पे मुझे इसीलिए वॉइस ओवर करना पड़ रहा है। गाय काम एंड हो गया तो इंशाल्लाह अब मैं सही से वीडियो बना पाऊँगी। तो इसलिए आपको मेरी सारी वीडियो में जो है वॉइस ओवर ही आज जो है सुनाई दे रहा होगा। तो यहाँ पे मैंने किचन की क्लीनिंग जो है किचन की वो कंप्लीट कर ली थी। और उसके बाद जो है मुझे खाना वगैरह भी बनाना था। तो खाने में मैं आज गाइस बना रही हूँ चिकन और आलू। इसके अलावा अपने लिए तो मैं राजमा बनाऊंगी क्योंकि मैं, मुझे राजमा जो है काफ़ी पसंद है और ये बात मैं आप लोगों के साथ कई दफ़ा जो है शेयर कर चुकी हूँ, बता चुकी हूँ। तो यहाँ पे जो है मैं हांडी की तैयारी कर रही हूँ, चीज़ें वगैरह की कटिंग कर रही हूँ, अनियन और बाकी चीज़ों की। तो अभी मैं बनाऊँगी गाइस खाना। और राजमा मैं पहले इसे अपने लिए बना के रख चुकी हूँ तो मैंने सोचा कि पहले हांडी वगैरह बना लेती हूँ। बाद जो है आराम से बैठ के राजमा एंजॉय करूँगी अपनी राइस। तो यहाँ पे जो है ऑयल गर्म हो चुका है और मैं यहाँ पे उसमें डाल रही थी प्याज। जो लोग मेरे चैनल पे न्यू हैं उनसे मेरी रिक्वेस्ट है कि प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लें और साथ में बेल आइकन को प्रेस करना ना भूलें ताकि मेरी हर न्यू आने वाली वीडियो की नोटिफिकेशन ईज़िली आपको मिल सके। प्लीज़ यार सब्सक्राइब कर लिया करो। आपके इस एक जो सब्सक्राइब करना है या लाइक करना है उससे अगर किसी की हेल्प हो सकती है तो उसमें मेरा नहीं ख्याल कि कोई बुराई है। तो काफ़ी लोग जो हैं जो मेरी वीडियो को देखते हैं उनसे मेरी रिक्वेस्ट है प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब भी। गाइस हमारे नेबर में एक शादी थी तो वहाँ से हलवा आया था, तो साथ साथ मैं हलवा भी गर्म कर रही थी कि हलवा भी खाऊं क्योंकि मेरा बहुत दिल कर रहा था हलवा खाने को। उसके बाद जो है कुकिंग मेरी कंप्लीट होने के बाद मैं छत पे गई, सोनिया लोग की छत पे मैंने कपड़े डाले हुए थे कि शाम होने से पहले पहले जो है कपड़े भी उतार लूँ सारे। तो यहाँ पे मैं वही जो है अपने सारे कपड़े उतारने आई थी गाइस।
कपड़े उतार के जो है फिर मैं नीचे गई घर में और वहाँ पे मैंने राजमा जो है और साथ ही आपको नज़र आ रहा होगा अचार भी। ओके गाइज़, ये मैं अचार लेके आई थी, इसमें सारी चीज़ें जो है मिक्स हैं और साथ जो हैं वो शलजम भी है। तो यकीन करें कि बहुत मज़े का टेस्ट था इस अचार का, मुझे तो बहुत पसंद आया। तो ये राजमा मैंने बहुत इंजॉय करके मज़े ले लेके यमी सा खाया था। जिन लोगों ने अभी तक ट्राई नहीं किया शलजम का अचार तो प्लीज़ वो ज़रूर ट्राई कीजिएगा क्योंकि बहुत ज़बरदस्त टेस्ट होता है इस अचार का। मैंने भी फ़र्स्ट टाइम ट्राई किया लेकिन मुझे बहुत पसंद आया, तो इंशाल्लाह नेक्स्ट टाइम भी जब मैं जाऊंगी मार्केट तो लाज़मी लेके आऊँगी। ओके गाइस, तो ये मेरी एक और केट है, बहुत क्यूटी पाई है मेरी ये केटू। मिलिए मेरी केटो से, ये मैं मेरे पास एक तो स्वीटी है और इसके अलावा ये एक और मेल केट है। वैसे मेरे पास काफ़ी केट्स हैं गाइस और मैं किसी टाइम आपको दिखाऊंगी। तो मुझे जो एनिमल्स हैं बहुत ज़्यादा पसंद हैं और मुझे बहुत फ़िक्र होती है इनकी। तो मेरे पास काफ़ी कैट्स हैं घर में, मैंने रखी हुई हैं और मैं इनसे बहुत ज़्यादा प्यार करती हूँ। ओके गाइस, यहाँ पे जो है जो मैं कपड़े छत से लेके आई थी, सोनिया लोग की छत से जो मैंने फैलाए हुए थे धो के, तो उनको जो है जिनको प्रेस करना था उनको मैंने प्रेस कर लिया था और जिनको वैसे ही कबर्ड में रखना था तो यहाँ पे मैं वही कर रही हूँ कि बाकी कपड़ों को जो है फोल्ड करके तह लगा के तो रख रही हूँ। और इसके बाद मुझे रूम की थोड़ी बहुत क्लीनिंग करनी थी, तो यहाँ पे मैं वही कर रही हूँ गाइस। अपना बिस्तर जो है वो साफ़ कर रही हूँ। उसके बाद मैंने बेडशीट ठीक करनी थी, बाकी रूम की सारी डस्टिंग वगैरह करनी थी, वहाँ यहाँ पे मैंने वो सारी कंप्लीट की। उसके बाद जो है धूप लगवाने के लिए मैं छत पे फिर चली गई थी गाइस, सोनिया लोग की छत पे थोड़ी देर मैंने कहा चलो बैठती हूँ। वहाँ पे जाके मैंने देखा कि ईशाल जो है बहुत मज़े से लगी हुई थी, उसकी मामा ने कपड़े धोए थे तो बहुत मज़े से कपड़ों को जो है सेटल। और मैं मुझे बहुत हैरानगी हुई कि इतनी छोटी सी बच्ची है और ये कितने सलीके से और कितने तरीके से जो है सारी जो कपड़े हैं और उनको इकट्ठा कर रही है, एक साइड पे कर रही है ताकि उनको धूप अच्छे तरीके से लग सके। तो मुझे बहुत अच्छा लगा देख के कि माशाल्लाह छोटी बेबी है लेकिन अभी से जो है इसको जो है इतना ख्याल है। हालांकि इसको किसी ने भी नहीं बोला था कि आप ऐसे करो वहाँ पे जाके कपड़ों को। अभी आप चेक करें ज़रा कि गिरा हुआ है और यहाँ पे वो उठा के तो ऊपर रख रही है। माशाल्लाह माशाल्लाह।
ओके गाइस, आज की वीडियो में बस इतना ही। अपना बहुत ख्याल रखिएगा। अल्लाह हाफिज़।